जिन भाइयों के भी ऑनलाइन अप्लाई करते वक्त कुछ भी गलतियां हो गई थी अपने एप्लीकेशन फॉर्म में या उनके डॉक्यूमेंट्स में कुछ गलती थी, स्पेलिंग मिस्टेक थे, नाम अलग था, कुछ भी प्रॉब्लम थी, तो वो लोग बहुत ज़्यादा डरे हुए थे जब से जो रिजेक्ट लेटर आना शुरू हुआ था। तेरह फरवरी को जैसे ही मेडिकल कंप्लीट हुआ उसके बाद हमारे डोजर चेक होने लग गए थे। डोजर का मतलब हमारे डॉक्यूमेंट्स चेक होने लग गए थे। आप सबको पता है मेडिकल जब हो रहा था तब डॉक्यूमेंट्स सिर्फ लिए गए थे, हमसे सिर्फ जो डॉक्यूमेंट्स मांगे थे हमने ने हम लोगों ने उनको सिर्फ वो डॉक्यूमेंट्स दिए थे, लेकिन हमारे डॉक्यूमेंट्स को किसी ने भी चेक नहीं किया या किसी ने भी उस डॉक्यूमेंट्स को देखा तक नहीं था। उन्होंने सिर्फ हमारे वो डॉक्यूमेंट्स ले लिए और उनके पास रख लिए थे। लेकिन जैसे ही मेडिकल प्रोसेस ख़त्म हुआ उसके बाद हमारे डोजर चेक होने शुरू हो गए थे, डॉक्यूमेंट्स चेकिंग शुरू हो गई थी। तो जैसे ही किसी किसी भाई का डॉक्यूमेंट्स में अगर कुछ प्रॉब्लम पाई जाती है, जैसे कि उसका सरनेम अलग है या उसका नेम में मिस्टेक है, स्पेलिंग मिस्टेक है, नाम अलग अलग है, या उसकी डेट ऑफ बर्थ में मिस्टेक है, एप्लीकेशन फॉर्म में कुछ और है, डॉक्यूमेंट्स में कुछ और है, तो उसको रिजेक्ट लेटर आ रहे थे, राइट। तो उसको लेकर बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन था और बहुत सारे भाइयों को सिर्फ मन में एक ही डर था कि भाई हमें ना आ जाए लेटर, किसी दिन हमें ना आ जाए। तो आज के वीडियो का मेन टॉपिक यही है कि रिजेक्ट लेटर अभी आ सकता है कि नहीं। तो इसका आंसर है नहीं, अभी लेटर नहीं आएगा, क्योंकि 24 मार्च से आपका रीमेडिकल शुरू होने वाला था। इसका मतलब है कि आपके जो भी लेटर्स वगैरह है वो कंप्लीट, उसकी प्रोसेस जो थी वो कंप्लीट हो चुकी है और जितने भी डॉक्यूमेंट्स थे वो चेकिंग हो चुके हैं और उनके डोज़र वगैरह सब कुछ एकदम अटैच हो चुके हैं, फाइल एकदम आपकी रेडी हो चुकी है, ठीक है। जैसे ही री मेडिकल वालों की प्रोसेस ख़त्म होती है, वो कब शुरू होती है अभी नहीं पता है, लेकिन उनको इनकी जो प्रोसेस है वो ख़त्म जैसे हो जाती है उसके बाद फाइनल मेरिट लिस्ट का प्रोसेस शुरू हो जाएगी। तो रिजेक्शन लेटर जो थे आपके मार्च महीने में ज़्यादा से ज़्यादा पंद्रह तारीख तक आने थे, वो भी आ चुके हैं। जिन लोगों के एड्रेस वगैरह में कुछ गलती थी उनको, एक भाई है जिनको बारह मार्च को आया था कि उनको इतना लेट क्यों हुआ, क्योंकि उनके एड्रेस में कुछ गलती थी, इसलिए पोस्टमैन जो था वो उसका घर मतलब उसके जो लेटर आया था उसको पहुंचा नहीं पा रहा था। तो लास्ट लेटर जो आया था बारह मार्च को आया था और आज जिस दिन मैं वीडियो बना रहा हूँ आज बीस मार्च है। तो अब भी कोई भी रिजेक्ट लेटर नहीं आने वाला है। मुझे सबसे ज़्यादा कमेंट्स आ रहे थे इंस्टाग्राम पर कि भाई मुझे तो नहीं रिजेक्ट लेटर आ जाएगा और मेरा ये मेरा ये प्रॉब्लम है वो प्रॉब्लम है, ऐसे बातें करते और मुझसे पूछते रहते थे, इसलिए मैंने स्पेशली ये छोटी सी वीडियो आपके लिए बना दी। अभी आपको किसी किसी को भी डरने की कोई ज़रूरत नहीं है, अभी आपका रिजेक्ट लेटर नहीं आने वाला है, आप एकदम निश्चिंत रहो और फ्री रहो। अब आपका पूरा प्रोसेस ख़त्म हो चुका है, आप अगर मेडिकल फिट हो गए हो तो। अभी अगर जिन लोगों का मेडिकल री मेडिकल होना है सिर्फ उन लोगों का थोड़ा अभी दिक्कत है ये कोरोना वायरस को लेकर, उनका भी जैसे भर्ती प्रोसेस ख़त्म हो जाता है, ये कोरोना वायरस के जैसे ही ख़त्म हो जाता है उसके बाद उनका भी प्रोसेस शुरू हो जाएगा और उनका भी भर्ती।